हेलो जय हिंद, मैं शुभम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel ShubhaM E ClasseS 2.0 में। delhi police constable के लिए हमारे अच्छी क्लास रहने वाली है और जो एसएससी जीडी वाले हैं या अदर एग्जाम्स वाले हैं वो भी हमारी इस क्लास को देख सकते हैं। ठीक है, आज की क्लास हमारी पॉलिटी की रहेगी और पॉलिटी से संबंधित हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। उम्मीद करूंगा सेशन सभी को हेल्पफुल लगेगा। सभी विद्यार्थी अपना कंप्लीट टेस्ट लगाएंगे। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ठीक है जी, और दो दिन से हमारी क्लासेस नहीं हो पा रही थी प्रॉपर, उसके लिए माफी चाहूंगा। आप कोशिश करेंगे कि आपकी क्लासेस जो है डेली एग्जाम तक कंटिन्यू चले। सुबह नौ बजे हमारी क्लास होती है। अब देखिएगा यहाँ पर जो क्वेश्चन रहेंगे आपके वो टोटल तीस क्वेश्चन रहेंगे और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। इसमें मैंने क्या किया है, बिल्कुल जो बेसिक्स क्वेश्चन है वो थोड़े से अवॉइड किए हैं, मीडियम लेवल और इजी लेवल के क्वेश्चन लिए हैं, है ना। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है। इन तीस में से मैं आपको चाह रहा हूं कि आप कम से कम पच्चीस के आसपास का स्कोर करें। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, आंसर करिएगा। भारत की प्रथम महिला लोकसभा सचिव कौन थी? स्नेहलता श्रीवास्तव, अन्ना जॉर्ज, किरण बेदी या फिर सुमन गोस्वामी। थोड़ा सा जल्दी से आंसर करिएगा। देखो जी, ये लोकसभा अध्यक्ष है, लोकसभा सचिव है, है ना। अब लोकसभा सचिव पहली महिला कौन थी? तो स्नेहलता श्रीवास्तव थी। आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अन्ना जॉर्ज क्या है? भारत की पहली महिला आईएएस, पहली महिला आईएएस ऑफिसर। किरण बेदी तो भाई सभी को पता है, पहली महिला आईपीएस ऑफिसर है। अब ये लोकसभा सचिव है। पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर पुरुष में, और महिला में कौन थी? मीरा कुमार है, ये पता होना चाहिए, है ना। एक चीज मैं आपसे पूछ लेता हूं, लोकसभा से अभी अभी मेरे माइंड में आया है लोकपाल। अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के पहले लोकपाल कौन थे, भारत के पहले लोकपाल, कमेंट बॉक्स में अभी के अभी कमेंट करिएगा, भारत के पहले लोकपाल कौन थे, आपका क्या आंसर होना चाहिए? आपको ध्यान रखना है, भारत के पहले लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष। कौन थे जी? तो ये थे पिनाकी चंद्र घोष। ठीक है, अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर आपके सामने, संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति तथा कार्यकाल का वर्णन किस अनुच्छेद में है? आंसर करिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके सामने, जल्दी से एक बार आंसर कर दीजिए। सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल का वर्णन जो है यह किस अनुच्छेद में है? देखो ध्यान से, एक चीज आपको ध्यान रखनी है, अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह अनुच्छेद वाला वीडियो आपने देखा है, मैंने अनुच्छेद वाला वीडियो करवाया है, मैंने उसमें ये डिटेल से बताया था कि जो अनुच्छेद पंद्रह है वो क्या है, संघ और राज्य लोक सेवा आयोग का गठन है। संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का वर्णन है इसमें, ठीक है ना। उसके बाद नियुक्ति और कार्यकाल पूछेगा, अनुच्छेद ऑप्शन बी कर दीजिएगा, अनुच्छेद 316। अनुच्छेद 317 भी पता होना चाहिए क्या है। संघ और राज्य लोक सेवा के जो सदस्य हैं उनको हटाने की प्रक्रिया का वर्णन है, हटाने की प्रक्रिया का वर्णन है, ठीक है। अनुच्छेद 320 मैंने आपको बताया है, संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के कर्तव्यों का वर्णन है, कार्यों का वर्णन है, कर्तव्यों का वर्णन है, कार्यों का वर्णन है जी। ध्यान रखेंगे इतनी बातें। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, बोला है कि भौतिकी के क्षेत्र में 1930 में भारत के प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। इन्हें भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से कब नवाजा गया, ये आपको बता देना है। ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर है, एक बार जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। चंद्रशेखर वेंकटरमन पता है ना, रमन इफेक्ट, 1930 में नोबेल पुरस्कार मिला था भौतिक के क्षेत्र में। अब इनको नोबेल पुरस्कार जो मिला है ये उन्नीस सौ चौवन में मिला है। अब आप सही बोलेंगे कि उन्नीस सौ चौवन में तो राधा कृष्ण सर्वपल्ली को ही मिला था, तो देखिएगा उन्नीस सौ चौवन में टोटल तीन लोगों को मिला था। आपसे पूछता है ना सबसे पहले भारत रत्न किसको मिला है, देखिए मिला तो तीनों को उन्नीस सौ चौवन में ही है। जो सबसे पहले जिन्होंने भारत रत्न हाथ में पकड़ा था वो कौन थे? राधा कृष्णन सर्वपल्ली, है ना। राधा कृष्णन सर्वपल्ली जो थे उनको सबसे पहले मिला था उन्नीस सौ चौवन में। और उसके बाद कौन है? एक चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, इनके बारे में पता है ना, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे ये स्वतंत्रता के बाद, और भारतीय पहले थे। अब एक चंद्रशेखर वेंकटरमन को मिला है, सी वेंकटरमन को मिला है। उन्नीस सौ चौवन में इन तीन लोगों को दिया गया था। अगर मैं 1955 की बात करूं तो 1955 एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जिन्हें मिला है, शायद पूछ ले आपसे, पूछ ले कि भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे, उन्हें भारत रत्न कब मिला? तो 1955 में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को मिला है, जवाहरलाल नेहरू जी को। ठीक है सर, ये ध्यान रखेंगे। उन्नीस सौ बासठ में ये मैंने इसलिए लिया है, भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी थे। राजेंद्र प्रसाद जी को उन्नीस सौ बासठ में मिला है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को भारत रत्न। कब मिला है? उन्नीस सौ बासठ में मिला है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपको याद होने चाहिए साहब। क्वेश्चन नंबर चार देखिएगा, मंत्रिपरिषद से त्याग पत्र मंत्री परिषद पद से त्याग करने के लिए मंत्री अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या फिर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। ठीक है, अब मैं यहां पे एक प्रश्न और ऐड कर दूं कि जो राज्य का मंत्री परिषद है, राज्य का जो मंत्री परिषद है, ठीक है ना, यानी कि राज्य के जो मंत्री हैं, राज्य के जो मंत्री हैं वह अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? वह अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? ये सेंटर की बात है और ये स्टेट की है, किसको देते हैं जी? देखो, मंत्री परिषद अपने पद से जो त्याग पत्र देगा वो अपना त्याग पत्र देगा राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। और राज्य का जो मंत्री है वह अपना त्याग पत्र देगा सीएम को, यानी कि मुख्यमंत्री को, और फिर मुख्यमंत्री आगे इसे गवर्नर के पास ट्रांसफर कर देता है। यानी कि जो राज्य का मंत्री है वह अपना त्याग पत्र मुख्यमंत्री को देगा और सेंट्रल लेवल पर राष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर फाइव, लोकसभा का अध्यक्ष अपने अध्यक्ष पद के रूप में किनके समक्ष शपथ ग्रहण करता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, पूर्व लोकसभा अध्यक्ष या फिर इनमें से कोई नहीं? आंसर करिएगा, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर, एक बार जल्दी से आंसर कर दीजिए। लोकसभा का जो अध्यक्ष है वह अध्यक्ष पद के रूप में कभी भी शपथ लेता ही नहीं है, ठीक है, ये ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, इनमें से कोई नहीं। लोकसभा का अध्यक्ष अध्यक्ष के रूप में कभी शपथ नहीं लेता है। जो लोकसभा का अध्यक्ष है ना, यह लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेता है, सदस्य के रूप में शपथ लेता है, यानी कि सदस्य पद की शपथ लेता है, सदस्य पद की शपथ लेता है, अध्यक्ष पद की शपथ इसको नहीं दिलाई जाती। इतनी चीजें याद रहेंगी, ये इंपॉर्टेंट है भाई, इसका आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? अंतरराज्यीय परिषद, निर्वाचन आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद या फिर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। आंसर करिएगा, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। देखो प्रश्न मैं जितने लेकर आता हूं ना, थोड़े सिलेक्टिव लेकर आता हूं। अब मैं आपसे बस यही प्रश्न पूछ लूं कि भारत का संविधान कब लागू हुआ है ना, भारत के झंडे का डिजाइन किसने तैयार किया, तो उसका कोई मतलब नहीं है भाई, थोड़ा सा हटके प्रश्न आते हैं, शायद इससे भी हार्ड लेवल आ जाए, और ये हार्ड नहीं है, ये प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, पर उसमें से भी जो बहुत अच्छे लेवल के हैं वो मैंने एकत्रित किए हैं, ठीक है। यहाँ पर राष्ट्रीय विकास परिषद ये क्या है, संवैधानिक निकाय नहीं है। आप एक काम करना, आज ही यहां पर वीडियो देख रहे हैं, मेरे लिए बस एक काम कर लेना, संवैधानिक निकाय और गैर संवैधानिक निकाय, क्या गैर संवैधानिक निकाय, आपको आज ही गूगल करना है या फिर अपनी बुक्स में देख लीजिएगा, ठीक है ना। ये दोनों अपने नोटबुक में नोट कर लो और इनको याद कर लो ये कौन कौन से हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि टीसीएस इनसे प्रश्न उठा रहा है एग्जाम में। और इनकी स्थापना कब कब हुई थोड़ा इन पर एक बार नजर मार लीजिएगा राउंड फिगर में, मतलब अपने नोटबुक में तो लिख ही लीजिएगा इनकी स्थापनाएं कब हुई हैं, क्योंकि अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना, निर्वाचन आयोग की स्थापना, ये प्रश्न बनते हैं सर, है ना। इनका आप लिख लीजिएगा, संवैधानिक निकाय कौन से हैं, गैर संवैधानिक निकाय कौन से हैं, इनकी स्थापनाएं कब कब हुई हैं, ठीक है। ये इतना काम कर लेना आपको। अगला प्रश्न देखिएगा आपके सामने, राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? ब्रिटेन, रूस, जर्मनी या आयरलैंड? आंसर दीजिए साहब, क्या आंसर करेंगे आप लोग? क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को दिया है आयरलैंड? आपका आंसर राइट हो जाएगा। आयरलैंड से नीति निदेशक सिद्धांत भी लिए गए हैं, पता है ना नीति निदेशक सिद्धांत कहां से लिए गए हैं? तो ये भी आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। अब इसके अलावा ब्रिटेन से तो ये मैंने सारे वैसे बता रखे हैं, रूस से मौलिक कर्तव्य लिया गया है, जर्मनी से आपातकाल लिया गया है। आगे देखिए, भारत का केंद्रीय सतर्कता आयोग भारत सरकार के विभिन्न विभागों के अधिकारियों, कर्मचारियों से संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण की एक सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना डैश में की गई। केंद्रीय सतर्कता आयोग होता है सीवीसी। आप अगर मुझे बता दें अभी कि वर्तमान में जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है यानी कि सीवीसी है, इसके अध्यक्ष कौन है, इसके हेड कौन है? सीवीसी के अध्यक्ष बता दीजिए कौन है एक बार, ये बहुत अच्छा प्रश्न बन जाता है, ठीक है जी। अब देखो इसकी जो स्थापना है ये 1964 में हुई है, ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। आपसे उल्टा भी प्रश्न पूछ सकता है, मैं डिटेल में प्रश्न इसलिए बता रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान रहेगा। आपसे पूछ लेगा भारत का डैश, यहां पे डैश लगा देगा, भारत सरकार के विभिन्न विभागों के अधिकारियों कर्मचारियों से संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण की एक संस्था है, और आपसे चार संस्थाओं के नाम दे देगा, तो ध्यान रखिएगा केंद्रीय सतर्कता आयोग है वो संस्था। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सूची का विषय नहीं है? भाई इससे आसान प्रश्न नहीं मिलेगा, और कृपया करके मुझे इसका आंसर तो आप लोग दे ही दो सही सही, ठीक है ना। इसका आंसर तो मुझे आप लोग बिल्कुल सही सही दे ही दो एक बार। चलें सॉल्यूशन पे। देखो यहां पर जो जनगणना है, जनगणना तो नेशनल लेवल पर होती है ना, भारत की जनगणना, ऑप्शन डी करेक्ट है, ये केंद्रीय सूची का विषय है, यानी कि यह संघ सूची का विषय है। अब मेरे लिए आप एक काम और कर लेना, देखो वैसे राज्य सूची में काफी विषय हैं, संघ सूची में बहुत सारे विषय हैं, अब फिर भी एक राउंड फिगर में नजर मार लेना, जो इंपॉर्टेंट लगे उनको याद जरूर कर लेना।
ठीक है ना। राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची, इनका वर्णन किस अनुसूची में है सर? इनका वर्णन सातवीं अनुसूची में है, ठीक है ना, ये ध्यान रख लीजिएगा। अगले प्रश्न पे चलें, क्वेश्चन नंबर दस, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? बेसिक, बेसिक और बेसिक प्रश्न है, आंसर सभी का चाहिए, गलत मत करिएगा। क्लास कैसी लग रही है एक बार कमेंट करके जरूर बताएंगे। क्लास हमारी नौ बजे होती है और डेली नौ बजे ही स्टार्ट करेंगे। देखो भाई, मैं इससे पहले अठारह सौ बासठ पर जाना चाहूंगा, ठीक है। अठारह सौ बासठ में कोलकाता प्लस कोलकाता, बॉम्बे और लास्ट में क्या है, मद्रास, इन तीनों उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है। इन तीनों उच्च न्यायालय की क्या हुई है, स्थापना हुई है। आपसे पूछेगा भारत का पहला उच्च न्यायालय कौन सा है, जो एसएससी जीडी में पूछा भी गया है, वो है कोलकाता उच्च न्यायालय, भारत का पहला है, ठीक है। पटना का पूछा है तो उन्नीस सौ सोलह आंसर कर दीजिएगा सर, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा उन्नीस सौ सोलह। सभी का सही है। आगे बढ़ते हैं, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत सिक्किम को बाईसवें राज्य का दर्जा दिया गया? ऑप्शन अवेलेबल हैं, आंसर करिएगा जी सभी। ऑप्शन अवेलेबल हैं, एक बार सभी आंसर दे दो। देखो, सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया छत्तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1975। ऑप्शन बी को क्या सभी आंसर कर रहे हैं? हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है। इसके साथ क्या है, बयालीसवां संविधान संशोधन के बारे में आपको सब कुछ पता है, है ना। इसमें संविधान के भाग चार ए में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए हैं। क्या जोड़े गए हैं भाई? मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है। प्लस हमारी जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में तीन शब्द भी जोड़े गए हैं, समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत हमारी प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए हैं, समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता, ठीक है। इसे लघु संविधान भी कहा जाता है, ये आप लोग ध्यान रख लीजिएगा, लघु संविधान भी कहते हैं। अब उन्नीस सौ चौवालीस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, ठीक है ना, कि आर्टिकल इकतीस में संपत्ति का अधिकार था, ये मैंने आपको डिटेल में बताया है एक दिन, संपत्ति का अधिकार, इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत मौलिक अधिकार से हटाकर आर्टिकल 300 ए में शिफ्ट कर दिया गया है, ठीक है। अब क्या बन गया है, ये एक विधिक अधिकार बन गया है, ये ध्यान रख लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने बारह है, कौन सा अनुच्छेद नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन का उपबंध करता है?
कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद एक, दो, तीन, चार। आंसर करिएगा, ये बहुत अच्छा प्रश्न है आपके लिए और बेसिक भी है। देखो अनुच्छेद एक क्या कहता है कि भारत राज्यों का संघ है। भारत क्या है? राज्यों का संघ है सर, ये सही है अपना। अनुच्छेद दो क्या कहता है कि जो नए राज्य, अनुच्छेद दो का संबंध है नए राज्यों के प्रवेश और स्थापना से, नए राज्यों के प्रवेश और स्थापना से। जो हमारा प्रश्न है कि नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों की सीमाओं का नाम या फिर उनकी सीमाओं को घटाना बढ़ाना, ये अनुच्छेद तीन के अनुसार है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा सर। सभी का क्लियर है? आगे बढ़ते हैं फिर इसी बात पे। आगे प्रश्न देखिएगा, आपके सामने है स्क्रीन पर, चलिएगा आंसर करिएगा एक बार, क्या आंसर देंगे सभी? Very good. भारत के संविधान में भारत सरकार अधिनियम 1935 से क्या नहीं लिया गया है? अरे ये आंसर करो, ये बहुत अच्छा प्रश्न है आपके सामने, ठीक है ना, ये प्रश्न बहुत ही अच्छा है जी। संघीय योजना, न्यायतंत्र, लोक सेवा आयोग या फिर प्रस्तावना। देखो ऑप्शन डी प्रस्तावना देखकर सभी समझ गए होंगे, ऑप्शन डी करेक्ट है। अब मैं प्रस्तावना से आपको दो प्रश्न बताता हूं सर, ठीक है ना। अगर आपसे बोले प्रस्तावना या फिर देखो यहां पे, या फिर आपको बोलेगा कि प्रस्तावना का विचार कहां से लिया गया है, कोई बता सकेगा किस देश के संविधान से लिया गया है? और मैं आपसे एक और पूछ लूं कि प्रस्तावना की भाषा, प्रस्तावना की भाषा यह संविधान किस देश के संविधान से ली गई है? देखो भाई, प्रस्तावना का विचार लिया गया है यूएस से, यानी कि अमेरिका से, ठीक है। प्रस्तावना की भाषा ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। ये सभी चीजें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? भाई ये प्रश्न पढ़ लेना, ये प्रश्न बहुत अच्छा है, बहुत मजेदार है, गलत मत करिएगा कोई भी, ठीक है। आंसर करो अब जल्दी से, जल्दी से एक बार आंसर कर दो, क्या दोगे? भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो हम बोलेंगे तिहत्तरवां संशोधन। कौन सा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। चौहत्तरवां तो आपको पता होगा, चौहत्तरवां संविधान संशोधन भी उन्नीस सौ बानवे में हुआ है। यह किससे संबंधित है? नगर पालिका, है ना, नगर पालिका से संबंधित है।
अब आपको अगर मैं भाग की बात करूं तो भाग नौ में क्या है? पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन है, पंचायती राज। और ऐसे ही भाग नौ ए में, यानी कि भाग नौ के पहले क में नगर पालिका का वर्णन है। अनुच्छेद 243 है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं अनुच्छेद वाली क्लास में। पंद्रह नंबर है, अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनवाया गया था? ऑप्शन अवेलेबल हैं, कृपया करके आंसर करिएगा। 1980, नवासी, नब्बे, बानवे। जो ऑप्शन डी को जा रहे हैं उन्नीस सौ बानवे हमारा राइट आंसर हो जाएगा जी। सोलह नंबर है, भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा रहने तक पद रहने तक पद संभालेंगे? करिए आंसर जल्दी से। आर्टिकल क्या है? पिचहत्तर दो के अनुसार। मान लीजिए किसी मंत्री, केंद्रीय मंत्री का जो है कार्यकाल कंप्लीट भी हो गया है, उसके बाद भी वह राष्ट्रपति की इच्छा से अपने पद पर आसीन रह सकता है जब तक राष्ट्रपति चाहता है। तो भारत का राष्ट्रपति ऑप्शन ए राइट हो जाएगा जी, है ना। आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर है, संसद के चुनावों में मत देने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, प्रवर्ती अधिकार है, कानूनी अधिकार है या नैसर्गिक अधिकार है? क्या देंगे आंसर? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। वोट डालने का अधिकार कानूनी और संवैधानिक अधिकार है। अठारह नंबर, संसद के दो सत्रों के बीच निम्नलिखित में से अधिक से अधिक कितने समय का अंतराल दिया जा सकता है? यह बेसिक है, पहले ही बता रहा हूं, ठीक है ना, बिल्कुल बेसिक है। संसद के दो सत्र हैं, उनके बीच में अंतराल छह माह से अधिक का नहीं होना चाहिए। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, छह महीने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किसने कहा था संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत? Jawaharlal Nehru, M K Gandhi, doctor B R Ambedkar या सरदार पटेल? किनका विचार था भाई कि जो संसदीय लोकतंत्र का क्या अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत? तो ये विचार दिया था बाबा साहेब अंबेडकर ने। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, हमारे संविधान के निर्माता। क्वेश्चन नंबर बीस, पहले अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के बीच कितना अंतर होना चाहिए? देखो, पहले हमने डिस्कस किया है कि जो संसद के सत्र हैं उनके बीच में कितना अंतर होना चाहिए, ये हम बात कर रहे हैं अविश्वास प्रस्ताव की, ठीक है। इसमें पहले और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव में कितने महीने का अंतर होना चाहिए? कम से कम इसमें भी भाई छह महीने का अंतर तो होना ही चाहिए दोनों अविश्वास प्रस्ताव के बीच में। ये सभी का क्लियर रहेगा। अब एक चीज और नोट कर लो, एग्जाम में आ जाता है इनमें से किसका वर्णन संविधान में नहीं है, ऐसा प्रश्न बनता है एग्जाम में। तो जो अविश्वास प्रस्ताव है आपका, अविश्वास प्रस्ताव, ठीक है, इसका वर्णन संविधान में नहीं है, इसका जो वर्णन है वो संविधान में है ही नहीं। ठीक है जी, संविधान जो हमारी किताब है, भारत का संविधान जो बाबा साहब अंबेडकर ने लिखा है, उसमें इसका वर्णन नहीं है। हाउस ऑफ द पीपल को लोकसभा का नाम किस वर्ष प्रदान किया गया? बेसिक प्रश्न है, उन्नीस सौ चौवन, चौसठ, चौहत्तर, चौरासी। आंसर मैच करिए, जो ऑप्शन ए को दे रहे हैं उन्नीस सौ चौवन, उनका राइट हो जाएगा। बाईस नंबर पे चलें, भारत में स्वतंत्रता के बाद कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो चुका है? ये आंसर कर दो, अच्छा प्रश्न है। और देखिएगा, जो भी भाई हमारा आर्मी की तैयारी कर रहा है, हमारा दूसरा चैनल पता है सभी को, shubham e classes, उस पे अभी 10 बजे से डेली, आज से सुबह 10 बजे से हमारी लाइव क्लास स्टार्ट हो जाएगी आर्मी अग्निवीर के लिए। तो जो नहीं जुड़े हैं, आर्मी की तैयारी भी करना चाहते हैं, वो shubham e classes को ज्वाइन कर लीजिएगा। तीन बार टोटल क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल लगे हैं। ठीक है जी, उन्नीस सौ बासठ में भारत चाइना युद्ध के दौरान, उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान, और तीसरा जो लगा है वो लगा है इंदिरा गांधी के शासनकाल में उन्नीस सौ पिचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार देता है? कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार देता है? आंसर क्या करेंगे, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ उनचास। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 24, भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहां से ली है? संयुक्त राज्य America, Canada, United Kingdom, France. जल्दी से एक बार आंसर कर दीजिएगा। अभी तक आपने चैनल वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल को शेयर नहीं कर रहे हो भाई आप लोग, और ना ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज्यादा कर रहे हो। चैनल वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आपको क्लासेस पसंद आती हैं। हमारे delhi police की क्लासेस तो डेली सुबह नौ बजे होती हैं, ये सभी को पता है ना। चलिएगा, देखो यहाँ पे क्या है, कनाडा के संविधान से लिया गया है, ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा जी। क्वेश्चन नंबर 25, प्रत्येक छह महीने में संसद की स्वीकृति लेकर राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है, राज्य की आपातकाल जो कि स्टेट में लगता है, स्टेट इमरजेंसी। प्रत्येक छह महीने में संसद की स्वीकृति लेकर, छह महीने पूरे हो जाएंगे, फिर छह महीने बाद उसकी संसद की स्वीकृति ले लेंगे, फिर अगले छह महीने तक बढ़ा सकते हैं। ऐसे कर करके जो आपका राष्ट्रपति शासन है जो कि राज्य में लगा होगा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अनुसार, उसको हम हाईली तीन साल तक बढ़ा सकते हैं, ये ध्यान रख लीजिएगा। लास्ट लिमिट तीन साल है।
26 नंबर है, डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने और इनकी मृत्यु पद पर रहते हुए ही हुई थी। ठीक है जी, अब देखिए, तत्कालिक उपराष्ट्रपति डैश को पहला कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया। सीधा भी पूछ सकता था कि भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे, पर थोड़ी सी डिटेल दे दी है तो ज्यादा बढ़िया रहता है, ठीक है ना। उपराष्ट्रपति थे उस टाइम। अब डॉक्टर जाकिर हुसैन जो कि पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, इनकी मृत्यु पद पर रहते हुए हो गई थी, तो उपराष्ट्रपति को पहला कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया। उस समय कौन थे उपराष्ट्रपति थे? तो वीवी गिरी थे। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा जी। समझ गए चीजों को। अब एक चीज और ध्यान रखिएगा, आपसे बोलेगा भारत का पहला कार्यवाहक प्रधानमंत्री, भारत का पहला कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन था या कौन थे, क्या आंसर देंगे? भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे गुलजारी लाल नंदा। कौन थे जी? गुलजारी लाल नंदा। ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं जी अगले प्रश्न पे। भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहां पर हुआ है? भाग तीन में, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, संविधान में कहीं नहीं, या फिर प्रस्तावना में? बताइए जी, आंसर क्या देंगे आप लोग? आप लोग ऑप्शन सी को आंसर देंगे कि जो संघीय शब्द है उसका भी प्रयोग कहीं नहीं हुआ है, संघ का प्रयोग हुआ है, भारत एक राज्यों का संघ है, अनुच्छेद एक के अनुसार। ठीक है, संघीय शब्द का प्रयोग कहीं भी नहीं हुआ है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, वर्ष में तीन बार संसद के सत्र आयोजित किए जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संसद का सत्र नहीं है? अब ये प्रश्न ना मैंने अपने दूसरे या तीसरे पेपर में ही करवाया है, जब हम delhi Police की क्लास करवा रहे थे। मैंने आपको बोला था कि ऐसा प्रश्न एग्जाम में बन सकता है और दूसरा हम भी अपनी क्लास में ऐसा प्रश्न बना सकते हैं, है ना। अब आंसर करिएगा, क्या आंसर देंगे? देखो, पहले मैं बजट सत्र की बात करूंगा, है ना। बजट सत्र जो है ये फरवरी से मई तक होता है, फरवरी से मई तक रहता है। मानसून सत्र की बात करेंगे तो यह रहता है आपका जुलाई अगस्त के महीने तक, ठीक है। और इसके अलावा शीतकालीन सत्र जो है ये आपका नवंबर से दिसंबर तक रहता है। इनके बीच में कोई एक डेट फिक्स करके पूरा महीना रहता है। ग्रीष्मकालीन सत्र क्या है? संसद का कोई भी सत्र नहीं है। ऑप्शन ए करेक्ट है। संसद में टोटल कितने सत्र हैं? तीन सत्र हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है आज का सेकंड लास्ट। किसी भी राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितने वर्ष होनी चाहिए? अगर यह भी प्रश्न गलत कर दिया ना तो आप लोग बहुत ही ज्यादा पीछे हो स्टडी में, बहुत ज्यादा, है ना। भारत का एक राज्यपाल होगा आर्टिकल 63 के अनुसार। करवाए हैं आर्टिकल, पता है आपको, वीडियो करवाया है। देखो, राष्ट्रपति की हम बात करेंगे, हम बात करेंगे उपराष्ट्रपति की, इसके अलावा राज्यपाल, इनका सदस्य ये आपको बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की मिनिमम एज जो है वो 35 ईयर होनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। सभी का क्लियर है, है ना? आगे बढ़ें, यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी और आज का लास्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है? अच्छा और इंपॉर्टेंट है, आंसर करिए। अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 48 या फिर अनुच्छेद बावन। वैसे मैंने आपको ये तीनों आर्टिकल बताए हैं। अनुच्छेद 18 में क्या बताया है? अनुच्छेद 18 उपाधियों का अंत। आप लोग साथ साथ बोला करिया करिए या फिर टाइप कर लिया करिए, है ना। उपाधियों का अंत अनुच्छेद 18। अनुच्छेद 21 क्या है? प्राण व दैहिक स्वतंत्रता, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का वर्णन अनुच्छेद 21। और ऐसे ही छियासीवां संविधान संशोधन 2002 अनुच्छेद 21 ए नया जोड़ा गया था शिक्षा का अधिकार, जिसको मौलिक अधिकार बनाया गया। शिक्षा के अधिकार को क्या बनाया गया? मौलिक अधिकार बनाया गया, ये पता है ना। अब देखिए अनुच्छेद 48 मैंने आपको क्या बताया है? कृषि और पशुपालन से संबंधित है, कृषि और पशुपालन। बचा के आपका अनुच्छेद 32, इसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है। इसमें उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी करता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है जी, मौलिक अधिकार में आते हैं ये तीनों मौलिक अधिकार में आते हैं अनुच्छेद 48 को छोड़कर। अनुच्छेद 48 नीति निदेशक सिद्धांत का पार्ट है, बाकी 18 12 पता ही है, मौलिक अधिकार 12 से 35 हैं, 36 से इक्यावन तक नीति निदेशक सिद्धांत हैं। ठीक है जी, तो यही था आपका आज का सेशन। एक बार कमेंट जरूर करेंगे आज का सेशन कैसा लगा है आपको, हमारा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है, इन 30 में से आपने कितने क्वेश्चन राइट किए हैं, है ना। चलिए मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।